उत्तराखण्ड पुलिस में कार्यरत मेरे सभी प्रिय साथियों और इस देवभूमि में निवासरत सभी सम्मानित नागरिकगण, सब सर्वप्रथम मैं आपको अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर हार्दिक शुभकामनाएँ और बधाई देता हूँ। आज ही के दिन सन उन्नीस में हमारा देश आज़ाद हुआ था और हम सभी जानते हैं कितने अनगिनत बलिदानों के बाद, कितने सैक्रिफाइसेस के बाद, कितने संघर्ष के बाद हमें अंग्रेज़ों से यह आज़ादी मिली थी। और उत्तराखंड का उस स्वतंत्रता संग्राम में एक विशिष्ट योगदान रहा था। वीर चंद सिंह गढ़वाली जी, इसके अलावा अनेकों अनेक स्वतंत्रता संग्राम सेनानी हमारे विभिन्न आंदोलनों में जेल गए, प्राणों की आहुति दी और देश को आज़ाद करने में कंधे से कंधा मिला के पूरे बाकी सारे देश के साथ खड़े रहे। तो उत्तराखंड का राष्ट्र प्रेम में, हमारे राष्ट्र के इतिहास में और जो पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया है उसकी रक्षा करने में एक विशिष्ट योगदान रहा है। और मैं बस यही कहना चाहूँगा कि आज के दिन हम फिर से ना सिर्फ उस संघर्ष को याद करते हैं जिसके फलस्वरूप हमें आज़ादी मिली थी, पर पुनः एक प्रण लेते हैं कि हम दोबारा ऐसी परिस्थितियाँ, चाहे आंतरिक सुरक्षा को लेके चाहे बाहरी सुरक्षा को लेके, ऐसी परिस्थितियाँ कभी नहीं पैदा होने देंगे जिसकी वजह से हमारी आज़ादी, ये जो हमें मिली है बड़े संघर्ष के बाद, ये पुनः खतरे में आए। और इस पावन पर्व के अवसर पर मैं आप सभी को हार्दिक बधाई देता हूँ। आप सबसे उम्मीद करता हूँ कि आज के दिन को आप सही भावना के साथ, राष्ट्र प्रेम की सही भावना के साथ अपने परिवार के साथ मनाएंगे और सभी उन वीरों के बलिदान को याद करेंगे जिनकी वजह से आज हमारा देश आज़ाद है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।